प्रधानमंत्री narendra modi अपने दो दिवसीय दौरे पर हैं, जिसमें वह आज आंध्र प्रदेश पहुंचे। इसके बाद वह केरल जाएंगे। pm modi ने आंध्र प्रदेश के लेपाक्षी में वीरभद्र मंदिर में पूजा अर्चना की और रंगनाथ रामायण की चौपाई भी सुनी। pm modi आज अपने दो दिवसीय दौरे पर आंध्र प्रदेश पहुंचे, जहां उन्होंने लेपाक्षी में वीरभद्र मंदिर में पूजा अर्चना की। इसके साथ ही उन्होंने रंगनाथ रामायण के छंद भी सुने। यह छंद तेलुगु में है। बता दें, वीरभद्र मंदिर में भगवान शिव अपने रौद्र रूप में विराजमान हैं। इस कारण इसे वीरभद्र मंदिर कहा जाता है। साथ ही रामायण में भी इसका विशेष महत्व है। माना जाता है कि यह वह जगह है जहां मां सीता का अपहरण कर ले जा रहे रावण ने जटायु को मार गिराया था। मरते वक्त जटायु ने भगवान राम को यह बताया था कि मां सीता को रावण दक्षिण की ओर लेकर गया है। इसके बाद भगवान राम ने उन्हें मोक्ष दिया था। वहीं pm modi मंदिर में राम की भक्ति में लीन दिखाई दिए। इसी दौरान उन्होंने श्री राम जय राम भजन भी गाए। इसके साथ ही pm modi ने आंध्र प्रदेश के श्री सत्य साई जिले के पलासमुद्रम में राष्ट्रीय सीमा शुल्क अप्रत्यक्ष कर और नारकोटिक्स अकादमी के नए अत्याधुनिक परिसर का उद्घाटन किया और टैक्स सिस्टम में आए बदलाव के बारे में भी बताया।
बीते 10 वर्षों में टैक्स सिस्टम में बहुत बड़े रिफॉर्म किए। पहले देश में भांति-भांति की टैक्स व्यवस्थाएं थी जो सामान्य नागरिक को जल्दी समझ में नहीं आती थी। पारदर्शिता के अभाव में ईमानदार टैक्स पेयर को, business से जुड़े लोगों को परेशान किया जाता था। हमने जीएसटी के रूप में देश को एक आधुनिक व्यवस्था दी। सरकार ने इनकम टैक्स सिस्टम को भी आसान बनाया। हमने देश में फेसलेस टैक्स असेसमेंट सिस्टम शुरू किया। इन सारे रिफॉर्म्स के कारण आज देश में रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन हो रहा है।
ऐसे ही खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें Swarmayi Times के साथ। मैं था आपके साथ नारायण पांडे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।